हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत डहेलिया फ्लावर के साथ। आज है संडे, जनवरी की तीस तारीख। संडे अपडेट garden overview share करने जा रही हूँ। वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत खूबसूरत लेंटाना का प्लांट, समर सीजन में इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है। बारह महीने फ्लावरिंग करता है, लेकिन समर में इसकी फ्लावरिंग देखने लायक होती है। ये हमेलिया का प्लांट है, देखिए इसमें ऑरेंज कलर के फ्लावर आते हैं और आप देखते जाइए। और आज की वीडियो में हम थोड़ी सी गार्डन मैनेजमेंट के बारे में भी बात करेंगे। मेरी एक मेरे एक अच्छे व्यूवर्स हैं रौनक गार्डन, उन्होंने बार बार मुझसे कमेंट किया था कि गार्डन मैनेजमेंट के विषय में भी आप एक वीडियो अपलोड करें। और ये जो डहेलिया का प्लांट देख रहे हैं फ्रेंड्स, वो मेरे पास दो साल से है। दो साल पहले मैंने इसके प्लांट ख़रीदे थे। उसके बाद देखिए ये प्लांट मेरे पास बना हुआ है। बल्ब सेव कर देती हूँ और कटिंग लगाकर फिर नए नए प्लांट बना लेती हूँ। और इसके फ्लावर देखिए बहुत बिग साइज़ का फ्लावर आता है। एक तो ये कलर है और एक मेजेंडा कलर है। ये दोनों प्लांट मेरे पास दो साल से बने हुए हैं मेरे गार्डन में। एक प्लांट तो नहीं चलता, हमको बल्ब सेव करना पड़ता है और सीजन आने पर कटिंग लगाकर उसको बहुत सारा पौधा तैयार करना होता है। तो गार्डन मैनेजमेंट के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो टाइम है फ्रेंड्स। यदि आपके पास टाइम है गार्डनिंग करने का, तभी आप गार्डनिंग कर सकते हैं, अन्यथा आप गार्डनिंग नहीं कर सकते। गार्डनिंग का शौक़ होना भी बहुत ज़रूरी है। यदि आपके पास टाइम है और आपको गार्डनिंग का कोई शौक़ नहीं है, तब भी आप ये काम नहीं कर सकते। कोई भी काम हो, जब तक आपकी उसमें इंटरेस्ट नहीं है, आपके पास समय नहीं है, तब तक आप वो काम नहीं कर सकते। मुझे गार्डनिंग का शौक़ बहुत पहले से है। तीन चार गमले मैं रखती ही थी अपने पास, और जब हमारा नया घर बना पिछले पाँच साल पहले, तब मैंने अपने गार्डनिंग के शौक़ को और बढ़ाया फ्रेंड्स। चार गमले से लेकर आज पाँच साल बाद मेरे पास लगभग चार सौ से ज़्यादा गमले हैं। चार से शुरू करके आज चार सौ गमले हैं मेरे पास टेरिस पे और पोर्च पे। दो साल पहले मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया था 2020 अप्रैल में।
उसके बाद से मेरे प्लांट के कलेक्शन बढ़ते गए बढ़ते गए। और जब हम गार्डनिंग शुरू करते हैं तो शुरू में तो हम आठ दस प्लांट से ही स्टार्ट करते हैं, लेकिन हमारा शौक़ इतना बढ़ता है उससे कि धीरे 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 प्लांट के कलेक्शन बढ़ते जाते हैं। और जॉब करते हुए गार्डनिंग करना और बहुत बड़ी बात हो जाती है। मैं गवर्नमेंट जॉब में हूँ, टीचर हूँ तो समय मुझे निकालना होता है और रोज़ का काम है ये, क्योंकि एक दो दिन में तो हम मैनेज नहीं कर सकते अपने गार्डन को, इसलिए थोड़ा थोड़ा टाइम हमको रोज़ देना पड़ता है। तो यही सारी चीज़ें हैं जिससे हम अपने गार्डन को मैनेज कर सकते हैं। और दूसरा है, बहुत ज़्यादा मैं अपने गार्डन में खर्च नहीं करती, चाहे वो प्लांट ख़रीदने के लिए हो, चाहे वो पॉट ख़रीदने के लिए हो। तो ये इस इस चीज़ का भी मैं ध्यान रखती हूँ अपने गार्डन को मैनेज करने के लिए। कटिंग से बहुत ज़्यादा प्लांट तैयार करने की कोशिश मेरी रहती है। सीड कलेक्ट कर लेती हूँ, जो सीजनल प्लांट होते हैं, जो हार्डी प्लांट होते हैं, उनके सीड कलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि कॉसमॉस वगैरह हो गया, देसी प्लांट जो देसी वैरायटी के होते हैं, उस, वो तो बहुत आसानी से सीड से ग्रो हो जाते हैं और कटिंग से भी तैयार हो जाते हैं। तो इसका भी हमको ध्यान देना है, क्योंकि बहुत सारे घरों में पैसे की थोड़ी सी दिक्कत होती है। बहुत सारे घर के लोग बहुत ज़्यादा इसमें खर्च करना पसंद नहीं करते। यदि आप गार्डनिंग कर रहे हैं तो आपके जो पेरेंट्स हैं वो थोड़ा सा इस चीज़ के लिए अलाउ नहीं करते फ्रेंड्स, बहुत खर्च हो तो आपको ये सबको ध्यान में भी रखना होगा। बहुत ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट आप फ्री में ही तैयार करें कटिंग और सीड से। पॉट, जैसे कि पॉट का, पॉट भी काफ़ी महंगे मिलते हैं तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। खुद से बनाइए पॉट, मैंने बहुत सारे सीमेंट के पॉट बनाए हैं, मैं आपको दिखाऊंगी अभी वीडियो में। और हम वेस्ट जो चीज़ें होती है, पॉलीथीन वगैरह, उसमें भी हम प्लांट लगाकर अपने गार्डनिंग की शुरुआत कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं होता महंगे महंगे पॉट ख़रीदने की। आप ज़ीरो बट बजट से भी, अब ज़ीरो बजट तो नहीं कह सकते, कुछ ना कुछ खर्च तो होता है, लेकिन हाँ कम खर्च में आप गार्डनिंग की शुरुआत कर सकते हैं। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। और बहुत ज़्यादा मैं अपने गार्डन को मैनेज नहीं कर पाती हूँ, आ, मेरे प्लांट्स इधर उधर रहते हैं, मैं अरेंज नहीं कर पाती हूँ। वैसे प्लांट्स तो मेरे पास काफ़ी ज़्यादा है, बस थोड़ा सा अरेंज करने में, मैं मुझे दिक्कत हो जाता है, क्योंकि अकेले जब करो तो ये सारी चीज़ें परेशान करती हैं। अकेले गार्डनिंग करो तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, और ख़ासकर जब आप वर्किंग वुमेन हैं, जॉब में हैं कोई, तो आपको समय की भी कमी हो जाती है, इसलिए प्लांट्स को मैं अरेंज नहीं कर पाती फ्रेंड्स, आप देखे भी होंगे। और देखिए इतना सुंदर फर्टिलाइज़र भी हम होममेड तैयार कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लिक्विड फर्टिलाइज़र हैं जो हमारे किचन वेस्ट से तैयार होते हैं। घरों में जो खाने की चीज़ें आती है, फल, वेजिटेबल्स वगैरह, उनसे भी हमारा जो फर्टिलाइज़र है वो तैयार हो जाता है। वैसे ही ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का यूज़ ज़्यादा करें, जैसे हमारे लोकल एरिया में, खासकर गांव देहात एरिया में वर्मी कंपोस्ट का उत्पादन होता है, बनाते हैं। और मैं छत्तीसगढ़ से हूँ तो हमारे यहाँ गोधन न्याय योजना चलता है, तो उसमें गोबर सरकार द्वारा खरीदी जाती है और हर ग्राम पंचायत में हर जगह वर्मी कंपोस्ट गोबर के द्वारा तैयार किया जाता है। और दस रुपये किलो, आठ रुपये किलो से लेकर दस रुपये किलो में बहुत इजीली हमें वो उपलब्ध हो जाता है। तो वर्मी कंपोस्ट सबसे बेस्ट मुझे लगता है खाद जो होता है। और आप केमिकल भी यूज़ कर सकते हैं, जो फ्लावरिंग प्लांट है उनके लिए आप केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। वेजिटेबल्स और फ्रूट वाले में ऑर्गेनिक करें। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत गुलाब, ये सारे मेरे गुलाब के कलेक्शन हैं इस तरफ का एरिया। और बंदरों से इसे बचाना होता है फ्रेंड्स, घर में यदि हम नहीं रहते हैं तब तो बचा पाना मुश्किल होता है। अभी कुछ दिन पहले ही बहुत नुकसान किए थे गुलाब के प्लांट को, और कल भी आए थे, बहुत सारे बंदर कल भी आए थे, लेकिन हम घर में थे इसलिए हमारा प्लांट गुलाब का कल बच गया। देखिए कितना सुंदर कलर का फ्लावर आया है, ये प्लेन कत्थे कलर में है और ये देखिए इसमें टाइगर रोज़, इसमें येलो डॉट है और इसमें येलो कलर का गुलाब भी खिलता है। ये देख रहे हैं, एक प्लांट में दो कलर के फ्लावर आते हैं। ये बहुत सुंदर प्लांट है फ्रेंड्स, और मात्र मैंने इसे तीस रुपए में अपने गार्डन में दो साल पहले ऐड किया था। ये देखिए एक ही प्लांट है, ये एक प्लांट में दो कलर के फ्लावर आते हैं, बहुत प्यारा।
इतना प्यारा है।
देख रहे हैं ये डार्क मैरून कलर का और यहाँ पर देख रहे हैं उसमें डॉट है। तो गुलाब की हालत अभी स्प्रिंग सीज़न में बहुत अच्छी हो जाती है, फ्लावरिंग भी बहुत बढ़िया से चलता है। वैसे हमारे यहाँ अभी आठ दस दिन से बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है फ्रेंड्स, और मुझे लगता है कि एक आध हफ्ता अभी और ठंड होगी, उसके बाद हमारे यहाँ धीरे धीरे ठंड कम हो जाएगी। और यहाँ भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा गुलाब का ग्रोथ हो रहा है। ये देखिए कलियाँ बहुत बनी हुई हैं। और एक और टाइगर रोज़ मैं आपको दिखाऊंगी, पिंक वाला। ये देखिए यहाँ पर कितना प्यारा ऑरेंज कलर का कलियाँ काफ़ी बनी हुई हैं। और ये गुड़हल के प्लांट है। गुड़हल के प्लांट में फ्लावर्स अभी कम हैं और ठंड काफ़ी है, इसलिए हो सकता है। और मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए पिंक वाला टाइगर रोज़, देखिए सेडेड, दो फ्लावर खिले हुए हैं बहुत प्यारे से, और एक कली लगी हुई है, उसको भी मैं दिखाती हूँ आपको। ये ये देखिए इसकी कली। तो ये सारे जो आप गुलाब के प्लांट देख रहे हैं वो मेरे दो से तीन साल पुराने हैं। दो प्लांट को मैंने इस बार अपने गार्डन में ऐड किया है। मैं आपको दिखाती हूँ जिस प्लांट को मैंने इस साल ऐड किया है। ये देखिए मिनिएचर वैरायटी का है, पिंक वाला, बेबी पिंक, और ये ऑरेंज वाला, इसको मैंने इसी साल अपने गार्डन में ऐड किया है। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, नई ग्रोथ शुरू हो गई है। और एक और है, एकदम ब्लैक कलर का फ्लावर आता है उसमें, तो उसमें फ्लावर हो जाती, लेकिन वही है बंदरों ने उसे थोड़ा सा नुकसान पहुंचाया था। और एक ये वाला है, देख रहे हैं। तो गुलाब को एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। ठंड में तो बहुत अच्छे से चलता है, लेकिन समर के सीज़न में इसको बचा के रखना होता है फ्रेंड्स। और ये मैंडेविला है। और इस तरफ से, इस तरह से डीआईवाई प्लांटर भी हम तैयार करके बजट गार्डनिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। और मेरा मानना है बजट गार्डनिंग में मैं बजट गार्डनिंग ही करती हूँ, मैं ज़्यादा शॉपिंग नहीं करती प्लांट की बहुत ज़्यादा, और ना ही मैं महंगे महंगे पॉट ख़रीदती हूँ। जैसे कि जो चीनी मिट्टी वाला जो पॉट आता है बहुत महंगा मिलता है वो, और देखने में तो बहुत खूबसूरत रहता है वो, लेकिन मैंने अभी तक उन पॉट्स को ख़रीदा नहीं है।
कटिंग से तैयार हुआ है।
और ये देखिए कटिंग से तैयार हुआ है गुड़हल, और इसमें तीन चार कलियां भी लग गई है। और जीरेनियम के प्लांट यहाँ पर आप देख सकते हैं।
और यहाँ देखिए फ्रेंड्स ये। तो लगभग एक से दो घंटा मैं अपने गार्डन में टाइम देती हूँ फ्रेंड्स रोज़। और छुट्टी का दिन संडे को तो मेरा बहुत सारा काम होता है गार्डन वाला। इस तरह से मैं अपने गार्डन को मैनेज करके रखती हूँ। और अभी कुछ मैं स्टैंड बना रही हूँ, कुछ नया सेटअप देने की कोशिश कर रही हूँ अपने गार्डन को। और प्लांट का कलेक्शन भी बहुत ज़्यादा हो गया है तो उसको भी थोड़ा सा मुझे अब रोकना पड़ेगा। और यहाँ देखिए, ये वर्बिना की कटिंग लगाई थी मैंने। और सबसे थोड़ा सा मुश्किल काम ये हो जाता है कि मैं गाँव एरिया में रहती हूँ, मेरे यहाँ नर्सरी नहीं है, जो प्राइवेट नर्सरी है वो नहीं है, सरकारी नर्सरी है वो भी लगभग बीस किलोमीटर दूर है और एक पंद्रह किलोमीटर दूर है। तो सरकारी नर्सरी में हमारे यहाँ फ्लावरिंग प्लांट नहीं मिलते, जो सीजनल प्लांट मिलते हैं वैसे वाले फ्लावरिंग प्लांट वहाँ नहीं रखते, जैसे पिटूनिया वगैरह जो होते हैं ना, वो हमारे यहाँ सरकारी नर्सरी में नहीं मिलते। इंडोर प्लांट मिलते हैं, लेकिन इंडोर प्लांट में भी कलेक्शन कम रहता है। फ्रूट वाले प्लांट बहुत मिलते हैं, फ्रूटिंग वाले, और फ्री में भी मिल जाते हैं फ्रूटिंग प्लांट, लेकिन मैं फ्रूटिंग प्लांट नहीं लगाती। मुझे फ्लावरिंग प्लांट का ही शौक़ है काफ़ी, और इंडोर प्लांट का। तो इंडोर प्लांट में भी कुछ प्लांट ही मिलते हैं सरकारी नर्सरी में हमारे यहाँ, इसलिए मेरे पास थोड़ा सा जो सीजनल प्लांट होते हैं वो कम हो जाते हैं फ्रेंड्स।
ये वाला प्लांट सीड्स हुआ।
बाहर से नर्सरी वाले भैया आते हैं और वो अब वो तो महंगे लगाएंगे ही, क्योंकि वो भी सौ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर से आ रहे हैं, तो उनको भी सब हिसाब किताब लगाकर प्लांट की प्राइस रखनी होती है। जो प्लांट सिटी में बीस रुपए में मिल जाता है वो हमारे यहाँ चालीस में मिलता है। इसलिए मैं इस मतलब अच्छे से कलेक्शन नहीं कर पाती जो परमानेंट जो सीजनल प्लांट होते हैं उनका। और देखिए फिर भी बहुत कोशिश रहता है मेरा ज़्यादा से ज़्यादा ऐड करने का। और ये पिटूनिया, और ये देखिए थोड़ा सा बोनसाई लुक देने का प्रयास है हमारा, जो कागज़ फूल बोलते हैं इसको, बोगनविला को। और ये इधर भी सारे प्लांट बने हुए हैं।
वो भी एक
ये देखिए साल्विया और फ्लेम वाइन है, ये बर्ड्स आ गए हैं। ये फ्लेम वाइन को मैंने सरकारी नर्सरी से ख़रीदा था तीस रुपए में। और ये वाला देखिए पिटूनिया, ये सीड से ग्रो हुआ है। पिछले साल मैं सीड कलेक्ट करी थी, पर्पल और वाइट शेड वाला फ्लावर आएगा इसमें। और बाकी बहुत सारे पिटूनिया के प्लांट मैंने ख़रीदे थे, बेबी प्लांट, और बारिश के कारण बहुत सारे ख़राब भी हुए। तीन बारिश हुई है फ्रेंड्स इस विंटर, तो इस बार की विंटर में तीन राउंड बारिश आया है हमारे यहाँ। और डेंथस के कलेक्शन है, और मैंने पॉट का मैनेजमेंट आपको बताया है कि जैसे हम डीआईवाई प्लांटर तैयार कर सकते हैं, वेस्ट मटेरियल जो होते हैं हमारे घरों में, प्लास्टिक के डिब्बे वगैरह, बॉटल्स से। और मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, ये टीन का प्लांटर आप देख सकते हैं, छः मैंने मंगाया है और ये आपको किराना दुकान में मिल जाएगा, बीस बीस रुपए में मिला है ये और काफ़ी बड़ा साइज़ का है, पंद्रह लीटर वाला। और वो जो सीमेंट का पॉट आप देख रहे हैं उसको मैंने बनाया है। आप यूट्यूब में किसी के भी चैनल में आप जाकर देख सकते हैं, मेरे चैनल पर भी है वीडियो, तो आप यूट्यूब से देखकर भी सीख सकते हैं फ्रेंड्स पॉट्स कैसे बनाना है। तो टीन का प्लांटर मैं बता रही थी आपको। तो बड़े-बड़े जो प्लांट होते हैं, जैसे कनेर है, गुड़हल है देसी वाला, उसके लिए बड़े पॉट की ज़रूरत होती है। और सीमेंट का जो बड़ा पॉट होता है वो हमारे यहाँ डेढ़ सौ से दो सौ रुपये मिलता है और भारी भी होता है। और मिट्टी का पॉट तो हमारे यहाँ मिलता भी नहीं है, मिलता भी है तो केवल आठ इंच तक, आठ इंच आठ इंच से बड़ा मिलता ही नहीं है। और जो हमारे लोकल कुम्हार हैं वही लोग बनाते हैं और मजबूत नहीं होता उनका मिट्टी का पॉट, थोड़ा सा भी इधर उधर गिरने से वो टूट जाता है, इसलिए थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो जाता है। नहीं तो सबसे बेस्ट जो पॉट होता है वो तो मिट्टी का ही होता है, इसमें कोई शक नहीं है। उसके बाद सीमेंट का, उसके बाद लास्ट ऑप्शन हमारा होता है प्लास्टिक का। तो मजबूरी होती है प्लास्टिक के पॉट में प्लांट्स लगाना। और या ये देखिए फ्रेंड्स, टायर प्लांटर, इस तरह से भी हम टायर प्लांटर तैयार कर सकते हैं। और ये मैंने लेंटाना लगाया है और बीच से पिंच कर दिया था तो काफ़ी घना हो गया है। और इसमें लगा हुआ है हमारा डहलिया, मिनी डहलिया। और देखिए टीन के प्लांटर को मैंने काटा था और उसका ऊपर का हिस्सा यहीं पर रखा हुआ है। तो थोड़ा सा मेहनत हमको करना पड़ेगा टीन के प्लांटर तैयार करने में, ऊपर के हिस्से को काटना होता है, थोड़ा हार्ड वर्क है वो।
अभी ये सब खिला नहीं
और इस तरह से मेरे प्लांट हैं। और ये गजानिया अभी सुबह के नौ बजे हैं तो ये अच्छे से खिले नहीं हैं। और अडेनियम के कलेक्शन इस तरफ, अडेनियम की हालत अच्छी नहीं है, ठंड में थोड़े से इसकी इसका रेस्ट पीरियड हो जाता है, ग्रोथ होती है बहुत स्लो होती है लेकिन। और ये पारिजात आप देख सकते हैं, पारिजात में भी फ्लावर्स आ रहे हैं बहुत बढ़िया से। और इसका जो मेन सीजन होता है वो सितंबर के महीने में होता है। अगस्त और सितंबर में पारिजात में हमारे यहाँ बहुत ज़बरदस्त फ्लावरिंग चलती है। और ये देखिए पर्पल हिबिस्कस। अब फरवरी के मंथ में बहुत सारे काम हमें करने होंगे। अडेनियम जो हमारे परमानेंट प्लांट है उनकी रिपोर्टिंग, रूट प्रूनिंग, बहुत सारे काम हो जाते हैं फरवरी के मंथ में। इसीलिए मैंने जनवरी से ही स्टार्ट कर दिया है, थोड़े-थोड़े मैं काम कर रही हूँ अपने परमानेंट प्लांट के ऊपर।
काम करना है।
और ये देखिए सारे गुड़हल के कलेक्शन है, देसी वैरायटी और हाइब्रिड दोनों है यहाँ पर। और ये रेड वाला देसी है।
और देखिए बड़े बड़े जो प्लांट होते हैं, जो परमानेंट प्लांट होते हैं फ्रेंड्स, जैसे ये बोगनविला है, हमारा गुड़हल है, नाग चंपा है, चंपा है और जटरोपा है और कनेर है, तो इनके लिए हमें बड़े पॉट की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए हम टीन का प्लांटर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी दिक्कत होती है, जंग लग जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन साल चलता है।
आप देख सकते हैं
ये देख रहे हैं, ये सारे मेरे टीन के प्लांटर में लगे हुए हैं बोगनविला। और दिखाती हूँ मैं, और देखिए ये टिकोमा है, ये देखिए एक टिकोमा की मैंने रूट प्रूनिंग करी थी, आप लोग से शेयर किया था, सेम यही वाला प्लांट है वो भी।
यही है
और ये फर्स्ट लव का प्लांट है, फर्स्ट लव का प्लांट देखिए कितना बढ़िया ग्रोथ शुरू हो गया है। और ये देखिए गोरी चोरी, गोरी चोरी के लिए भी हमें बड़े प्लांटर की ज़रूरत पड़ती है, छोटे पॉट में ये नहीं चलते अच्छे से, तो कम से कम पंद्रह इंच का पॉट चाहिए, पंद्रह सोलह इंच से बीस इंच का।
स्टिक निकल रही है।
और ये देखिए मेरा रात रजनीगंधा, अभी स्टिक निकल रहे हैं इसमें, देख रहे हैं चार पांच स्टिक निकल रहे हैं रजनीगंधा में। और इस तरफ देखिए ये सारे फ्री के प्लांट है, फ्री के पॉट हैं समझिए। ये हमारा जो पॉली बैग होता है, खाने की चीज़ें आती हैं, उसी में मैंने ग्रो करके रखा हुआ है। ये देख सकते हैं वेस्ट मटेरियल में ये सारे प्लांट लगे हुए हैं। और देखिए ये अलमंडा वाइन है, तो अलमंडा वाइन को भी बड़े पॉट की ज़रूरत होती है। ये देखिए नाग चंपा है, तो जितने भी वाइन वाले प्लांट होते हैं उनको भी अच्छा बड़े पॉट में आप लगाओगे तभी उसकी ग्रोथ होगी, तो इसीलिए टीन का प्लांटर यूज़ करना हो जाता है। लेकिन जब इसमें जंग लगता है फ्रेंड्स, तो उसको हटना निकालने में, जब हमारा प्लांटर ख़राब होता है तो उसको निकालने में काफ़ी मेहनत लग जाती है। और इस तरह से देखिए टंकी आती है, ड्रम आता है प्लास्टिक का, यदि वो ख़राब हो गया है तो उसको भी आप एज अ प्लांटर यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए बाल्टी में लगा हुआ है, बीस लीटर का बाल्टी है ये, इसमें मैंने लगा रखा है।
इस तरह से है मेरा।
तो इस तरह से मैं अपने गार्डन को मैनेज करती हूँ। जगह मेरे पास काफ़ी है, लेकिन वही है, अरेंज नहीं कर पाती मैं अच्छे से। तो आज की वीडियो में यही सारी चीज़ें शेयर करनी थी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Happy gardening, bye.